हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल By Study पर। दोस्तों हम बात कर रहे थे rajasthan के इतिहास में, और rajasthan के इतिहास के अंदर दोस्तों हमने बात कर ली थी मेवाड़ राजवंश का हम टॉपिक पढ़ रहे थे जिसमें महाराणा कुंभा की बातें चल रही थी। तो दोस्तों महाराणा कुंभा के बारे में हमने लास्ट टाइम पढ़ रहे थे, तो देखते हैं महाराणा कुंभा के बारे में। महाराणा कुंभा के बारे में हमने कुछ बातें पढ़ ली थी कि जो महाराणा कुंभा हैं इनके सामने दो समस्याएं थी जब वे मेवाड़ की राजगद्दी पर बैठते हैं। एक समस्या तो थी रणमल राठौड़ का जो मेवाड़ पर ज़्यादा फोकस हो रहा था उसको कम करना, क्योंकि जो रणमल राठौड़ है वो अपने जो, जो भी महत्वपूर्ण पद थे मेवाड़ के उन पर अपने शासकों को नियुक्त कर देता था। तो एक तो ये था कि उसका प्रभाव कम करना रणमल राठौड़ का, और दूसरा कारण था दोस्तों चाचा मेरा और महपा पंवार की हत्या करना। क्योंकि जो चाचा मेरा और महपा पंवार है इन्होंने इसके पिता महाराणा मोकल की हत्या कर दी थी। तो ये समस्याएं थी महाराणा कुंभा के सामने जिसके बारे में हमने बात कर ली थी कि चाचा मेरा की हत्या कर देता है, महपा पंवार है जो भाग जाता है कहाँ पर, मालवा के सुल्तान महमूद खिलजी के पास। और दोस्तों महमूद खिलजी से युद्ध होता है चौदह सौ सैंतीस का युद्ध, जिसका मैंने नाम बताया था आप सभी को सारंगपुर का युद्ध। और इसी सारंगपुर के युद्ध के विजय उपलक्ष्य में, इसमें विजय कौन होता है, महाराणा कुंभा। दोस्तों महाराणा कुंभा इस विजय उपलक्ष्य के अंदर चित्तौड़ के अंदर विजय स्तंभ का निर्माण करवाते हैं, जिसे हम विक्ट्री टावर भी बोलते हैं, विष्णु ध्वज भी बोलते हैं, और साथ ही साथ ये rajasthan जो अजायब घर उसका अजायब घर भी बोलते हैं मूर्ति कला का। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड और Rajasthan police का ये प्रतीक चिन्ह है दोस्तों। तो ये कुछ प्रमुख बातें थी विजय स्तंभ की, हमने बातें कर ली थी। इसके अलावा हमने एक बात और की थी, वो बात थी कि दोस्तों इसी वहीं चित्तौड़ दुर्ग के अंदर ही एक कीर्ति स्तंभ और है। तो कीर्ति स्तंभ क्या है दोस्तों? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति और कीर्ति स्तंभ दोनों अलग-अलग चीजें हैं। तो कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति है वो तो विजय स्तंभ की नवी मंजिल पर खुदी हुई है, जिसमें मेवाड़ के महाराणाओं की वंशावली मिलती है, जिसका निर्माण महेश और पुत्र सॉरी अत्रि और उसके पुत्र महेश ने निर्माण करवाया था। किसका? कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति का। जो विजय स्तंभ है इसका शिल्पी या कला मंडन वो कौन थे? वो थे मंडन, इसके वास्तुकार शिल्पी। दोस्तों कीर्ति स्तंभ की मैं बात करूं तो ये भी चित्तौड़ दुर्ग के अंदर ही है। ये सात मंजिला इमारत है, जबकि विजय स्तंभ नौ मंजिला इमारत। इसके अलावा दोस्तों कीर्ति स्तंभ जैन भगवान, जो जैन तीर्थकार हैं, पहले जैन तीर्थकार आदिनाथ को समर्पित है।
निर्माण करवाया था दोस्तों इसका भगेरवाल जैन, ये जिसे हम बोलते हैं जीजाक। तो ये कीर्ति स्तंभ। अब हम आगे बात करते हैं महाराणा कुंभा के बारे में। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ चैनल पर यदि आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों महाराणा कुंभा की बातें हो रही थी दोस्तों, तो कुंभा के बारे में हम बात कर रहे थे इनके निर्माण काल की, कि बताया जाता है श्यामल दास ने अपनी पुस्तक वीर विनोदा में बताया है कि चौरासी दुर्गों में से बत्तीस दुर्गों का निर्माण महाराणा कुंभा ने किया, किया है। इस कारण महाराणा कुंभा को क्या बोलते हैं दोस्तों, इस स्थापत्य कला का जनक। तो दोस्तों बात करते हैं कुंभा की और हम बात करते हैं कुंभलगढ़ दुर्ग की। कुंभलगढ़ दुर्ग की बात कर लेते हैं दोस्तों। तो इस कुंभलगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है सबसे पहले तो ये, तो ये दुर्ग स्थित है दोस्तों राजसमंद में। कहाँ पर? राजसमंद, राजसमंद में ये दुर्ग स्थित है। ठीक है दोस्तों, निर्माण किसने करवाया था? महाराणा कुंभा ने। निर्माण महाराणा कुंभा निर्माण करवाया था महाराणा कुंभा ने। क्यों करवाया था दोस्तों? कुंभा की पत्नी थी जिसका नाम आता है दोस्तों कुंभलदे। क्या नाम आता है? कुंभलदे। ये नाम आता है महाराणा कुंभा की पत्नी थी कुंभलदे। कुंभलदे की याद के अंदर, कुंभलदे की याद में कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया था। कुंभलगढ़ दुर्ग कहाँ स्थित है दोस्तों, जल्दी से बताइए। राजसमंद में निर्माण करवाया महाराणा कुंभा ने, पत्नी थी कुंभलदे, कुंभलदे की याद में। अब इसी में हम बातें करें कुंभलगढ़ दुर्ग की, तो कुंभलगढ़ जो दुर्ग है दोस्तों इस प्रकार से कुंभलगढ़ दुर्ग आता है हमारा। ये कुंभलगढ़ दुर्ग है दोस्तों, और इसके जो ये चारों तरफ दीवार है, ये प्राचीर दीवार है जिसे परकोटा भी बोलते हैं। प्राचीर दीवार है जिसे परकोटा भी बोलते हैं। ये दीवार कितनी है दोस्तों? बत्तीस किलोमीटर लंबी है। ये बत्तीस किलोमीटर लंबी है ये प्राचीर दीवार, जिसे कुंभलगढ़ दुर्ग की परकोटा और प्राचीर दीवार है तो इसे परकोटा बोलते हैं। दोस्तों इसी दीवार को भारत की महान दीवार भी कहा गया है। क्या कहा गया है दोस्तों? भारत की महान दीवार।
भारत की महान दीवार कहा गया है कुंभलगढ़ दुर्ग के चारों तरफ पर, चारों तरफ के परकोटे को, जो कि 32 किलोमीटर लंबी है दोस्तों, इसे भारतीय महान दीवार कहा गया है। दोस्तों इसी कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर ऊपर एक दुर्ग स्थित है जिसे क्या कहा गया है दोस्तों? इस दुर्ग को कहा गया है मेवाड़ की आंख। दुर्ग का नाम है दोस्तों कटारगढ़। कटारगढ़ क्या, क्या नाम है दोस्तों दुर्ग का? कटारगढ़। इस कटारगढ़ के अंदर महाराणा कुंभा निवास करते हैं, तो हम बोल सकते हैं कि कुंभा का निवास स्थान, कुंभा का निवास स्थान बोल सकते हैं ना दोस्तों, क्योंकि महाराणा कुंभा निवास करते हैं तो कुंभा का निवास स्थान कौन सा? कटारगढ़। कुंभा का निवास स्थान है ये कटारगढ़, इस जो ऊंचाई पर स्थित है, कुंभलगढ़ दुर्ग के ऊपर वाले भाग में स्थित है। यहाँ से चारों तरफ की निगरानी रख से, रख सकते हैं महाराणा कुंभा। इस कारण इस कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख कहा गया है, मेवाड़ की आंख। दोस्तों राजस्थान से संबंधित जितने भी एग्जाम होते हैं उनमें ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है दोस्तों कि मेवाड़ की आंख किस दुर्ग को कहा गया है, तो कटारगढ़ को कहा गया है। या फिर क्वेश्चन आता है कि कुंभलगढ़ दुर्ग के किस भाग को मेवाड़ की आंख कहा जाता है, तो कटारगढ़ को मेवाड़ की आंख कहा जाता है दोस्तों। मेवाड़ की आंख हो गई कटारगढ़, जो कि कुंभा का निवास स्थान था। इसी के अंदर दोस्तों इसे में देखते हैं एक महल और आता है दोस्तों, जिसका नाम आता है बादल महल। क्या नाम आता है? बादल महल। दोस्तों इस बादल महल में जो ये बादल महल आता है, इस बादल महल में दोस्तों महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। महाराणा प्रताप का जन्म, महाराणा प्रताप का जन्म स्थान। कुंभलगढ़ की बातें हो रही हैं, इसके चारों तरफ परकोटा आता है, जिसे 32 किलोमीटर परकोटा, परकोटा होता है दोस्तों, जिसे भारत की महान दीवार भी कहा जाता है। तथा इस दुर्ग के अंदर कटारगढ़ दुर्ग आता है, जहां जो कि महाराणा कुंभा का निवास स्थान आता है, जिसे मेवाड़ की आंख कहा जाता है। आंख क्यों कहा जाता है? क्योंकि कुंभा इस जगह से नजर रख सकते थे पूरे मेवाड़ पर।
इसके अलावा दोस्तों इसी कुंभलगढ़ दुर्ग के अंदर बादल महल भी आता है, जहां महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। तो महाराणा प्रताप का जन्म स्थान है बादल महल। क्वेश्चन बहुत बार आप पूछा गया है कि महाराणा प्रताप का जन्म किस महल में हुआ था, तो बादल महल में, या ऑप्शन के अंदर दोस्तों पूरा कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में भी नाम आ जाता है, तो कुंभलगढ़ दुर्ग आता है दोस्तों। तो ये तो हो गया दोस्तों कुंभलगढ़ दुर्ग। इस कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था। इसका जो वास्तुकार आता है दोस्तों, जो वास्तुकार शिल्पी आता है उसकी भी मैं बात करूं, वास्तुकार या शिल्पी कौन है इसका? मंडन। कौन है दोस्तों? मंडन। साथ ही साथ इस दुर्ग के बारे में अबुल फजल ने कहा है, अबुल फजल, अबुल फजल कौन थे? तो अबुल फजल दोस्तों जो अकबर थे, दिल्ली के सुल्तान अकबर के नौ रत्नों में से एक थे अबुल फजल, जो राजस्थान के नागौर जिले से स्थित हैं। ना, नागौर जिले में इनका जन्म हुआ था, अकबर के नौ रत्नों में शामिल थे। इन अबुल फजल ने कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में कहा कि यह इतनी ऊंचाई पर स्थित है, कि यह इतनी ऊंचाई पर, कि यह इतनी ऊंचाई पर स्थित है कि ऊपर देखने पर, ऊपर देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है, ऊपर देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है, गिर जाती है। सीधा सीधा क्वेश्चन आता है दोस्तों, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है कि अबुल फजल ने किस दुर्ग के बारे में कहा था कि यह इतनी ऊंचाई पर स्थित है कि इसे ऊपर देखने पर सिर की पगड़ी गिर जाती है दोस्तों। तो किस दुर्ग के बारे में कहा था? कुंभलगढ़ दुर्ग के बारे में। आगे बात करते हैं दोस्तों, हम इसी में महाराणा कुंभा की बातें चल रही थी, कुंभलगढ़ के बारे में हमने बात कर ली। दोस्तों जो दुर्ग आएंगे इनका हम अलग से जब राजस्थान के दुर्ग पढ़ेंगे तो उसके अंदर भी दोस्तों हम इनका अलग से विस्तार, पूरा विस्तार है जो करेंगे। अभी सिर्फ महाराणा कुंभा की बातें हो रही है तो उनके बारे में छोटी जो कुछ जो बातें थी वो हम बातें कर रहे हैं। इसके अलावा महाराणा कुंभा ने निर्माण करवाया था दोस्तों अचलगढ़ दुर्ग का, अचलगढ़ दुर्ग। और इसके अलावा दोस्तों निर्माण करवाया था इन्होंने बसंती दुर्ग का। एक नाम आता है मचान दुर्ग। क्या नाम आता है दोस्तों? मचान दुर्ग।
मचान दुर्ग। दोस्तों जो क्वेश्चन आया था कि बसंती दुर्ग किस कहाँ स्थित है, किनके द्वारा निर्माण करवाया था, rajasthan 2016 सेकंड ग्रेड का एक क्वेश्चन आया हुआ है दोस्तों बसंती दुर्ग के बारे में। इसके अलावा एक दुर्ग और आता है दोस्तों, बैराठ का दुर्ग। ये बैराठ दोस्तों जयपुर वाला नहीं है, भीलवाड़ा का है, बदनौर भीलवाड़ा का है। ये कहाँ है? भीलवाड़ा। इसके अलावा यदि मैं बात करूं अचलगढ़ की, तो अचलगढ़ कहाँ है दोस्तों? आबू में। बसंती दुर्ग दोस्तों सिरोही में, और जो मचान दुर्ग है वो भी सिरोही में। देखिए बसंती और मचान दुर्ग को याद करने का तरीका है दोस्तों, बसंती किस पर बैठी हुई है? मचान पर। तो बसंती और मचान कहाँ के हैं? सिरोही के। अचलगढ़ दुर्ग आबू में स्थित है। बैराठ दुर्ग बदनौर का दुर्ग है ये, जो भीलवाड़ा के अंदर स्थित है। इनका निर्माण भी महाराणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था। ये तो दोस्तों महाराणा कुंभा के द्वारा कुछ दुर्गों का निर्माण हो गया। इस और भी इनके अलावा महाराणा कुंभा हैं जिन्होंने अनेक प्रकार के दुर्ग बनाए थे, लेकिन जो मुख्य दुर्ग हैं वो यही आते हैं दोस्तों। आगे हम बात करते हैं कुंभा के बारे में। तो दोस्तों कुंभा ने तीन मंदिर बनवाए थे, कुंभ स्वामी के, कुंभ स्वामी के मंदिर बनवाए थे महाराणा कुंभा ने तीन। कहाँ कहाँ पर बनवाए थे ये तीन मंदिर, इनकी ओर बात कर लेते हैं। तो तीन मंदिर बनवाए थे दोस्तों। पहला मंदिर तो आता है अचलगढ़, एक मंदिर आता है दोस्तों कुंभलगढ़, और तीसरा आता है दोस्तों चित्तौड़गढ़। चित्तौड़गढ़। इस प्रकार से दोस्तों अचलगढ़, कुंभलगढ़ और चित्तौड़गढ़, इन तीनों दुर्गों के अंदर कुंभ स्वामी, कुंभ स्वामी या फिर कुंभ श्याम के मंदिर बनवाए थे। किसने? महाराणा कुंभा ने। कुंभ स्वामी जी के मंदिर बनवाए कहाँ पर दोस्तों? अचलगढ़, कुंभलगढ़ और चित्तौड़गढ़ दुर्ग के अंदर। किसने बनवाए ये दुर्ग? ये दुर्ग बनवाए दोस्तों, ये सॉरी मंदिर बनवाए थे कुंभ स्वामी जी के। किसने? महाराणा कुंभा ने। इसके अलावा दोस्तों यदि मैं आगे भी बात करूं तो चित्तौड़ के अंदर दोस्तों एक श्रृंगार चौरी का निर्माण करवाया गया। किसका दोस्तों? श्रृंगार चौरी।
चित्तौड़ में किसने करवाया था दोस्तों? भंडारी वेलका ने। भंडारी वेलका ने श्रृंगार चौरी का निर्माण करवाया। श्रृंगार चौरी का निर्माण करवाया। दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है कि चित्तौड़ दुर्ग के अंदर श्रृंगार चौरी मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो श्रृंगार चौरी का निर्माण करवाया था भंडारी वेलका ने। किसने? भंडारी वेलका ने करवाया था श्रृंगार चौरी का निर्माण। भंडारी वेलका आते हैं ये, भंडारी वेलका। भंडारी वेलका ने निर्माण करवाया था चित्तौड़ के अंदर दोस्तों श्रृंगार चौरी का। इसके अलावा भी मैं बात करूं दोस्तों तो कुंभा के काल में ही, कुंभा के काल में ही दोस्तों रणकपुर के जैन मंदिरों का निर्माण हुआ था। इनका रणकपुर के जैन मंदिर, रणकपुर के जैन मंदिर। देखिए इस पहले बता रखा है कि ये जैन मंदिर हैं तो जैन को समर्पित हैं, जैन तीर्थकारों को। तो रणकपुर के जैन मंदिर हैं दोस्तों, निर्मा-, निर्माण हुआ था महाराणा कुंभा के काल के अंदर ही। जो रणकपुर के जैन मंदिर है दोस्तों प्रसिद्ध है अपने चौदह सौ चौवालीस खंभों के लिए। किसके लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? चौदह सौ चौवालीस खंभों के लिए। चौदह सौ चौवालीस खंभों पर बनाया गया है दोस्तों ये रणकपुर के जैन मंदिर। इसके अलावा यदि मैं बात करूं तो दोस्तों निर्माण किसने करवाया था? तो निर्माण करवाया था दोस्तों धरनक शाह ने। किसने दोस्तों? धरनक शाह ने। धरनक शाह ने निर्माण करवाया था। कब करवाया था? तो चौदह सौ उनचालीस के अंदर निर्माण करवाया गया या बनवाया गया।
रणकपुर के जैन मंदिर प्रसिद्ध है अपने चौदह सौ चौवालीस खंभों के लिए, जो जिनका निर्माण हुआ था महाराणा कुंभा के काल के अंदर दोस्तों। धरनक शाह ने इनका निर्माण करवाया था, चौदह सौ उनचालीस में निर्माण हुआ था। ये दोस्तों पाली में स्थित है रणकपुर के जैन मंदिर। पाली के रणकपुर के जैन मंदिर आते हैं दोस्तों। ये कहाँ के? पाली के। आगे भी दोस्तों यदि मैं बात करूं महाराणा कुंभा के बारे में ही, तो हम कुछ बात कर लेते हैं महाराणा कुंभा के बारे में, क्योंकि ये संगीत के बहुत बड़े ज्ञाता थे, जानकार थे, तो इनको संगीत से संबंधित कुछ बातें कर लेते हैं महाराणा कुंभा की। सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूं दोस्तों कुंभा के संगीत गुरु की। संगीत गुरु तो जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों कुंभा के संगीत गुरु कौन थे? जल्दी से बताइए दोस्तों कुंभा के संगीत गुरु कौन थे? कुंभा के संगीत गुरु कौन थे दोस्तों? जल्दी से जल्दी बताइए। देखिए कुंभा के जो संगीत गुरु थे उनका नाम आता है दोस्तों सारंग व्यास। क्या नाम आता है दोस्तों? सारंग व्यास। कुंभा के संगीत गुरु आते हैं सारंग व्यास। अब देखिए कुंभा के द्वारा कुछ पुस्तकों या ग्रंथ लिखे गए थे, उनका नाम पढ़ लेते हैं दोस्तों। क्या क्या नाम आते हैं? पहला नाम आता है दोस्तों संगीत राज। क्या नाम आता है? संगीत राज। ये कुंभा द्वारा लिखित ग्रंथ है दोस्तों। किसके द्वारा? कुंभा के द्वारा रचित ये लिखित ग्रंथ है। पहला नाम आता है संगीत राज। दोस्तों इस संगीत राज है यह पांच भागों में विभक्त है। कितने भागों में? पांच भागों में। पांच भागों के अंदर विभक्त है। क्या है दोस्तों? संगीत राज पांच भागों में विभक्त है दोस्तों। जो पांच भाग है दोस्तों इन्हें क्या बोला जाता है? जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताइए। जो पांच भाग है कुंभा के संगीत राज ग्रंथ के, उन्हें क्या बोला जाता है दोस्तों? इन्हें बोला जाता है रतन कोश।
क्या बोला जाता है दोस्तों? रतन कोश। अब जो ये पांच भाग हैं कौन कौन से हैं, इनकी बात कर लेते हैं। नंबर एक, पांच भाग है दोस्तों जिसे संगीत राज के, जिसे रतन कोश बोला जाता है दोस्तों। क्या क्या नाम आता है दोस्तों? पहला आता है पाठ्य रतन कोश, पाठ्य रतन कोश। दूसरा आता है दोस्तों नृत्य, नृत्य रतन कोश। पहला आता है पाठ्य रतन कोश, दूसरा आता है नृत्य रतन कोश। दोस्तों दिख रहा है ना, पाठ पहला आता है दोस्तों पाठ्य रतन कोश, दूसरा आता है नृत्य रतन कोश, तीसरा आता है दोस्तों गीत रतन कोश। कौन सा? गीत। चौथा आता है दोस्तों वाद रतन कोश, और नंबर पांच आता है रस रतन कोश। गीत रतन कोश, वाद रतन कोश, और पांचवा आता है दोस्तों कौन सा? रस रतन कोश। इस प्रकार से कुंभा के द्वारा जो रचित ग्रंथ संगीत राज, जो पांच भागों में विभक्त है, इन भागों को बोला जाता है दोस्तों रतन कोश। पहला भाग आता है पाठ्य रतन कोश, दूसरा नृत्य, तीसरा गीत, चौथा वाद और पांचवा रस। इस प्रकार से पांच भागों में विभक्त है दोस्तों। यदि मैं दूसरे ग्रंथ की बात करूं कुंभा के द्वारा रचित, तो सूढ़ प्रबंध है। क्या नाम आता है दोस्तों? सूढ़ प्रबंध। सूढ़ प्रबंध नाम आता है दोस्तों। सूढ़। और तीसरा बात करूं दोस्तों तो तीसरा आता है गीत गोविंद। क्या नाम आता है दोस्तों? गीत गोविंद। दोस्तों इस गीत गोविंद का ही एक टीका आता है जिसका नाम आता है दोस्तों रसिक प्रिय। क्या नाम आता है दोस्तों? रसिक प्रिय। रसिक प्रिय। इस रसिक प्रिय की रचना किसने की थी? महाराणा कुंभा ने। दोस्तों जो गीत गोविंद है ये जयदेव की बुक या ग्रंथ आती है। किसकी? जयदेव की। इसमें एक टीका लिखा था जिसका नाम रसिक प्रिय है, रसिक प्रिय आता है दोस्तों। किसने लिखा था रसिक प्रिया? तो महाराणा कुंभा ने दोस्तों। इसके अलावा भी यदि मैं बात करूं महाराणा कुंभा के बारे में हम बात कर रहे हैं दोस्तों, गीत गोविंद के अलावा महाराणा कुंभा ने लिखा था दोस्तों संगीत मीमांसा। संगीत मीमांसा।
क्या लिखा था दोस्तों? संगीत मीमांसा। साथ ही साथ एक और आता है दोस्तों कामराज रतिसार, कामराज रतिसार। एक आती है दोस्तों हरवर्तिका, हरवर्तिका। क्या आती है दोस्तों? हरवर्तिका। इसके अलावा एक नाम और आता है दोस्तों चंडी शतक। तो महाराणा कुंभा के द्वारा रचित ग्रंथ आते हैं दोस्तों ये सभी। देखिए महाराणा कुंभा अच्छे संगीतज्ञ थे दोस्तों। महाराणा जो कुंभा हैं इनके संगीत गुरु का नाम आता है सारंग व्यास। कुंभा ने दोस्तों अनेक ग्रंथ लिखे थे। पहला का नाम आता है दोस्तों संगीत राज, और जो ये संगीत राज है पांच भागों में विभक्त है जिसे रतन कोश बोला जाता है। ये पांच भाग कौन कौन से आते हैं दोस्तों? पांच भाग आते हैं दोस्तों पाठ्य रतन कोश, नृत्य रतन कोश, गीत रतन कोश, वाद और रस। पाठ्य, रतन, गीत, वाद और रस, ये पांच रतन कोश आते हैं। इसके अलावा महाराणा कुंभा ने दोस्तों सूड प्रबंध ग्रंथ में लिखा है। साथ ही साथ गीत गोविंद के रचयिता जयदेव थे। इसी गीत गोविंद में दोस्तों एक टीका लिखा गया है रसिक प्रिय। इस रसिक प्रिय को दोस्तों किसने लिखा था? रसिक प्रिय को लिखा था महाराणा कुंभा ने दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों संगीत मीमांसा की रचना महाराणा कुंभा ने की है। कामराज रतिसार, हरवर्तिका और चंडी शतक ये ग्रंथ लिखे हैं महाराणा कुंभा के द्वारा। अब ये तो कुंभा के द्वारा लिखे गए हैं दोस्तों। कुंभा के ही जो कवि, शिल्पकार, मंडन थे, वास्तुकार थे, उनके द्वारा भी कुछ ग्रंथ लिखे गए हैं जिसकी बातें भी हम आगे करते हैं दोस्तों। तो देख लेते हैं। पहले दोस्तों मंडन से पहले हम एक बात कर लेते हैं। महाराणा कुंभा की पुत्री आती है। इस पुत्री का नाम क्या आता है दोस्तों? कुंभा की पुत्री है दोस्तों जिसका नाम आता है रमाबाई। महाराणा कुंभा की पुत्री आती है दोस्तों रमाबाई। रमाबाई भी दोस्तों अच्छी वीणा वादक और अच्छी संगीतज्ञ थी। इसी कारण इस रमाबाई को दोस्तों एक उपाधि दी गई है। उपाधि का नाम क्या आता है दोस्तों? उपाधि दी गई है इसे वागीश्वरी।
वागीश्वरी कहा जाता है दोस्तों रमाबाई को। किस कारण कहा जाता है? क्योंकि संगीत की, संगीत वादक थी दोस्तों ये भी, इस कारण इस रमाबाई को वागीश्वरी कहा जाता है दोस्तों। अब बात कर लेते हैं मंडन की, जो वास्तुकार थे महाराणा कुंभा के। महाराणा कुंभा के वास्तुकार नाम आता है दोस्तों मंडन। क्या नाम आता है दोस्तों वास्तुकार का? मंडन। इस मंडन के द्वारा भी अनेक ग्रंथ लिखे गए हैं जिसका हम नाम याद कर लेते हैं दोस्तों। पहला तो आता है दोस्तों ये मंडन है तो रूप मंडन। अब देखिए दूसरा है मंडन है तो वास्तु मंडन। दोस्तों मंडन है ये टंडन नहीं है, कभी आप इसे रवीना टंडन समझ लो, ये है मंडन जिसका नाम ही मंडन था। इनके द्वारा ग्रंथ लिखित ग्रंथ हैं रूप मंडन, वास्तु मंडन और आगे मैं बात कर लेता हूँ सगुन मंडन। सगुन मंडन और भी आते हैं दोस्तों, हम देख लेते हैं रूप मंडन, वास्तु मंडन, सगुन मंडन और नाम आता है दोस्तों प्रसाद मंडन। क्या नाम आता है दोस्तों? प्रसाद मंडन। इसके अलावा भी दोस्तों यदि मैं बात करूं मंडन के लिखित ग्रंथों की ही, तो एक नाम आता है देवमूर्ति प्रकरण। क्या नाम आता है दोस्तों? देवमूर्ति प्रकरण। एक नाम और आता है दोस्तों राजवल्लभी। क्या नाम आता है दोस्तों? राजवल्लभ। राजवल्लभ ये महाराणा कुंभा के जो वास्तुकार होते हैं दोस्तों मंडन, इनके द्वारा लिखित ग्रंथ हैं। पहला आता है देखो रूप मंडन, रूप मंडन, वास्तु मंडन, सगुन मंडन, प्रसाद मंडन, देवमूर्ति प्रकरण और राजवल्लभ। देखिए चार तो मंडन आते हैं नाम, इनको याद रखना है हमें दोस्तों। सबसे पहले तो देखिए हम किसी भी चीज़ का दोस्तों रूप रंग देखते हैं, उसके बाद उस चीज़ की दोस्तों वास्तु जो शास्त्र है वास्तु के आधार पर उसे देखते हैं, उसके बाद दोस्तों उसका सगुन रखते हैं और फिर प्रसाद बांटते हैं। तो इस प्रकार से चार चीज़ें हो जाती है मंडन की, रूप मंडन, वास्तु मंडन, सगुन मंडन, प्रसाद मंडन। उसके अलावा दो और हैं दोस्तों, देवमूर्ति प्रकरण और राजवल्लभ। ये कुंभा के द्वारा रचित, कुंभा के वास्तुकार मंडन के द्वारा रचित ग्रंथ है दोस्तों। एग्जाम्स के अंदर बहुत बार पूछा गया है दोस्तों। पिछले बार तो PATWARI एग्जाम आया था दोस्तों, इसके अंदर भी पूछा गया था मंडन के बारे में ही, इनके द्वारा जो रचित ग्रंथ है इसके बारे में पूछा गया था पटवार प्री के अंदर दोस्तों। अब आगे भी यदि मैं बात कर लेता हूँ तो मंडन का एक भाई आता है दोस्तों जिसका नाम आता है नाथा। क्या नाम आता है दोस्तों? नाथा। क्या है मंडन के भाई? अब देखिए मंडन भी जब ग्रंथ लिख सकते हैं तो नाथा भी ग्रंथ लिख सकते हैं। इस नाथा के द्वारा जो लिखित ग्रंथ है उसका नाम आता है वास्तु मंजरी। क्या नाम आता है दोस्तों? वास्तु मंजरी। इसी मंडन के पुत्र आते हैं दोस्तों गोविंद। गोविंद कौन है दोस्तों? मंडन, जो वास्तुकार मंडन थे महाराणा कुंभा के, इन्हीं के पुत्र थे। इनके द्वारा भी एक ग्रंथ लिखा गया है दोस्तों, कलानिधि। क्या लिखा गया है दोस्तों? कलानिधि। तो देखिए एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन किस प्रकार से पूछा जाता है दोस्तों। एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कुंभा के वास्तुकार मंडन के द्वारा इनमें से निम्न में से लिखित ग्रंथ नहीं है। तो दोस्तों कुंभा द्वारा जो लिखित ग्रंथ नहीं है, तीन नाम तो ये दे देता है। देखिए एक नाम इन्हीं में से दे देता है वास्तु मंजरी कलानिधि, और पूछता है निम्न में से मंडन द्वारा लिखित ग्रंथ नहीं है, तो इनमें से जो भी अलग नाम आता है दोस्तों, इनसे अलग जो नाम आता है वही होता है आंसर। तो इस प्रकार से दोस्तों ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम आता है दोस्तों, याद रखना है। मंडन का भाई था नाथा जिसने वास्तु मंजरी लिखा था, और मंडन के पुत्र गोविंद ने कला कलानिधि ग्रंथ लिखा था दोस्तों। ये तो मंडन के वास्तुकारों की बात आ गई दोस्तों। अब हम आगे और बात कर लेते हैं दोस्तों। महाराणा कुंभा की बात कर रहे हैं दोस्तों हम, तो चौदह सौ छप्पन के अंदर दोस्तों चौदह सौ छप्पन के अंदर एक संधि होती है, जिस संधि का नाम क्या बोला जाता है दोस्तों? चंपा। दोस्तों चौदह सौ छप्पन से पहले हम चौदह सौ तिरपन की बातें करेंगे, तो चौदह सौ छप्पन की जो बात आती है वो हम आगे कर लेंगे दोस्तों। ठीक है, पहले चौदह सौ छप्पन से पहले चौदह सौ तिरपन की भी बात करेंगे जो कि आवल बावल की संधि थी। तो उससे पहले कुछ और देख लेते हैं कुंभा के बारे में। तो दोस्तों कुंभा के बारे में बात कर लेते हैं तो कुंभा ने एकलिंग महात्म्य की रचना की थी। किसकी? एकलिंग महात्म्य की।
एकलिंग महात्म्य की रचना पूरी की। किसने की एकलिंग महात्म्य की रचना दोस्तों? तो एकलिंग महात्म्य की रचना की थी महाराणा कुंभा के द्वारा, और जिसको पूरा किसने किया था दोस्तों? कान्हा व्यास ने। कान्हा व्यास, कान्हा व्यास कौन था दोस्तों? कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था इस कान्हा व्यास के बारे में। तो एक कान्हा व्यास होते हैं महाराणा कुंभा के वैधानिक गुरु। दोस्तों बात कर लो यदि इनके संगीतज्ञ के संगीत गुरु तो वो सारंग व्यास आते हैं और वैधानिक गुरु आते हैं कान्हा व्यास, जिसने एकलिंग महात्म्य की रचना को पूरा किया था, स्टार्ट किया था महाराणा कुंभा के द्वारा दोस्तों। वैधानिक गुरु आते हैं दोस्तों। और इस एकलिंग महात्म्य में क्या आता है? मेवाड़ के महाराणाओं की वंशावली, मेवाड़ के महाराणाओं की, मेवाड़ के महाराणाओं की वंशावली। दोस्तों बात कर रहा हूँ एकलिंग महात्म्य की, जिसमें लिखा है कि मेवाड़ के महाराणाओं की वंशावली। एक आई थी दोस्तों कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति, जिसमें भी मेवाड़ के महाराणाओं की वंशावली के बारे में पता चलता है। कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति का निर्माण करवाया था दोस्तों अत्रि और उसके पुत्र महेश ने। और इस एकलिंग महात्म्य की रचना की थी कुंभा ने, जिसे पूरा किया था कान्हा व्यास ने। कान्हा व्यास होते हैं दोस्तों कुंभा के वैधानिक गुरु, कुंभा के वैधानिक गुरु। ठीक है दोस्तों, आगे मैं बात कर लेता हूं महाराणा कुंभा के काल में ही, कुंभा के काल में दोस्तों एक चित्रित ग्रंथ मिला था। क्या मिलता है दोस्तों? चित्रित ग्रंथ। दोस्तों जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताइए, मैंने मेवाड़ के अंदर ही जब रावल शाखा की हम बातें कर रहे थे दोस्तों, उस समय एक चित्रित ग्रंथ मिला था जिसका नाम आता है दोस्तों श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, जिसके लेखक थे दोस्तों कमलचंद। वो किस महाराणा के काल के अंदर मिला था? जल्दी से बताइए किस महाराणा के काल में मिला था और कब मिला था, जल्दी से जल्दी बताइए। जब तक मैं दोस्तों ये बता देता हूँ कुंभा के काल में जो चित्रित ग्रंथ आता है इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। तो दोस्तों कुंभा के काल के अंदर जो चित्रित ग्रंथ आता है उसका नाम आता है सुपास नाम चरियम। क्या आता है दोस्तों? सुपासनहा चरियम, सुपास न है चरियम।
चित्रित ग्रंथ मिलता है दोस्तों ये सुपार्श्वनाथचरियम। दोस्तों जल्दी से कमेंट करके बताइए पहला चित्रित ग्रंथ कब मिला था, किसके काल में, किस महाराणा के काल में मिला था, जल्दी से बताइए दोस्तों। जो पहला चित्रित ग्रंथ मिला था श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी, मैंने आपको पिछले इससे जो कुंभा से पिछला जो वीडियो था उसमें हमने बताया था कि ये तेज सिंह के काल के अंदर 1260 में मिला था। किसके काल में दोस्तों? तेज सिंह के काल में श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी मिला था, जिसके लेखक कमलचंद थे, जो ताड़ के पत्तों पर अंकित था दोस्तों। और दोस्तों महाराणा कुंभा के काल में मिलता है सुपासना चरियम चित्रित ग्रंथ मिलता है दोस्तों। दोस्तों इसके चित्र में दोस्तों, चित्र में दोस्तों जो गोल्ड कलर आता है, गोल्ड कलर का यूज किया था दोस्तों, गोल्ड का ही यूज किया था, ठीक है, किसका? सुपासना चरियम में गोल्ड के चूर्ण का दोस्तों, स्वर्ण के चूर्ण का यूज किया था चित्र को भरने में, सुपासना चित्र को भरिए में। तो ये तो इनके काल का एक चित्रित ग्रंथ मिलता है दोस्तों। आगे हम बात कर लेते हैं महाराणा कुंभा के बारे में हम बातें कर रहे हैं दोस्तों। तो दोस्तों चौदह सौ तिरपन में एक संधि होती है जिसका नाम आता है आवल बावल की संधि। तिरपन चौवन में होती है दोस्तों, नाम आता है आवल बावल की संधि। एग्जाम्स के क्वेश्चन, एग्जाम्स में दोस्तों बहुत बार क्वेश्चन आता है कि आवल बावल की संधि किनके मध्य में हुई थी, तो मैं बता देता हूं आवल बावल की जो संधि हुई थी महाराणा कुंभा, महाराणा कुंभा और दोस्तों मारवाड़ के शासक आते हैं राव जोधा। महाराणा कुंभा और राव जोधा के बीच होती है दोस्तों आवल बावल की संधि। आवल बावल की संधि महाराणा कुंभा और राव जोधा के बीच होती है दोस्तों। इसी राव जोधा ने बाद में जोधपुर शहर को बसाया था दोस्तों। ये राव दोस्तों संधि किसने करवाई थी? तो हंसाबाई ने।
किसने करवाई थी दोस्तों संधि? हंसाबाई ने संधि करवाई थी। ये हंसाबाई कौन थी दोस्तों? तो महाराणा लाखा की पत्नी थी। और दोस्तों राव जोधा की, राव जोधा की दोस्तों बुआ थी ये। कौन? हंसाबाई। क्योंकि राव जो रणमल थे दोस्तों, जो मेवाड़ पर भी अपना अधिकार करना चाहते थे, वो हंसाबाई के भाई थे। और इन्हीं राव रणमल का दोस्तों, राव रणमल का पुत्र होता है राव जोधा, जो कि महाराणा कुंभा के द्वारा जब रणमल की हत्या कर दी जाती है तो ये भाग जाता है, लेकिन चौदह सौ तिरपन में वापस लौट के आ जाता है। कहाँ? मारवाड़ में। और अपनी बुआ से कहता है कि बुआ जी, बुआ जी, मुझे संधि करा दीजिए जल्दी से। अब दोस्तों जो महाराणा कुंभा हैं ये मोकल के पुत्र थे, और जो मोकल होता है इसी हंसाबाई का पुत्र था दोस्तों। अर्थात जो राणा कुंभा होते हैं हंसाबाई के पुत्र होते हैं दोस्तों। क्या होते हैं? पुत्र। तो ये बोलते हैं कि जो राव जोधा बुआ जी से, हंसाबाई से कि कुंभा से मेरी संधि करा दीजिए, मैं मेवाड़ पर अधिकार करने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करूंगा, मेवाड़ की तरफ आंख उठा के भी नहीं देखूंगा। तो दोस्तों चौदह सौ तिरपन के अंदर संधि का नाम होता है आवल बावल की संधि, और कराई थी किसने? हंसाबाई ने राव जोधा और महाराणा कुंभा के बीच ये संधि हुई थी, जिसमें जिसमें दोस्तों मेवाड़ और मारवाड़ की सीमाओं का बंटवारा किया गया था। किसमें? इस आवल बावल की संधि के अंदर मेवाड़ और मारवाड़ की सीमाओं का, मेवाड़ व मारवाड़ की संधि होगा, मारवाड़ की सीमाओं का बंटवारा हुआ था, सीमाओं का बंटवारा किया गया था दोस्तों। मेवाड़ और मारवाड़ की सीमा का बंटवारा हुआ था। किसने किया था दोस्तों? हंसाबाई के प्रयासों से हुआ था, कुंभा और राव जोधा के बीच में। इसके अंदर दोस्तों बताया जाता है कि उदंती है कि जो जहाँ जहाँ तक आंवले के पेड़ थे वहाँ वहाँ तक मेवाड़ की सीमा लगती है, और जहाँ बबूल के पेड़ आते हैं वहाँ से मारवाड़ की सीमा स्टार्ट हो जाती थी। एक किंवदंती है दोस्तों, कहानी बताया गया है कि आंवले बावले की संधि मेवाड़ और मारवाड़ की सीमाओं का बंटवारा करती है, जिसमें राव जोधा को मारवाड़ मिल मिल जाता है हंसाबाई के प्रयासों से, और राव जोधा के द्वारा ही दोस्तों आगे चलकर जोधपुर की नींव रखी जाती है, जोधपुर बसाया जाता है। तो ये तो चौदह सौ तिरपन के अंदर दोस्तों आवल बावल की संधि हो गई। इसके आगे हम एक बात कर लेते हैं, चौदह सौ छप्पन की बातें कर लेते हैं दोस्तों। चौदह सौ छप्पन की बात आती है दोस्तों, और एक संधि होती है जिसका नाम आता है दोस्तों चंपानेर की संधि। चंपानेर की संधि चौदह सौ छप्पन के अंदर दोस्तों संधि होती है चंपानेर की संधि, और ये संधि किसके द्वारा की जाती है दोस्तों? गुजरात और मालवा के शासकों के मध्य। गुजरात प्लस संधि का तात्पर्य है दोस्तों जोड़ प्लस गुजरात और मालवा के शासक के मध्य। गुजरात और मालवा के मध्य दोस्तों ये संधि होती है। उस समय गुजरात के शासक कौन थे और मालवा के शासक कौन थे, तो हम बात कर लेते हैं दोस्तों। जो मालवा के शासक तो दोस्तों वहीं आते हैं महमूद खिलजी, जिसे चौदह सौ सैंतीस में महाराणा कुंभा के द्वारा सारंगपुर के युद्ध में हराया गया था दोस्तों, महमूद खिलजी। अभी अपनी हार का बदला लेना चाहते हैं तो संधि करते हैं। गुजरात का शासक आता है दोस्तों कुतुब शाह। दोस्तों कुतुब शाह भी नाम आता है और इन्हीं का नाम कुतुबुद्दीन भी आता है कहीं कहीं पे, तो हम दोनों को याद कर लेते हैं दोस्तों। कुतुब शाह या कुतुबुद्दीन गुजरात के शासक आते हैं और इन दोनों के बीच एक संधि होती है जिसका नाम आता है चंपानेर की संधि। दोस्तों क्वेश्चन क्या पूछा जाता है इसमें, महाराणा कुंभा का क्या रोल आता है? दोस्तों रोल ये आता है, क्वेश्चन ये आता, आता है कि चंपानेर की संधि किसके विरुद्ध विरुद्ध की गई थी, विरुद्ध यानी किसके विरोध के स्वरूप की गई थी, तो महाराणा कुंभा के विरोध में की गई थी चंपानेर की संधि। संधि की थी गुजरात और मालवा के शासक ने। दोनों दोस्तों ये संधि में दोनों एक हो जाते हैं और इनका मकसद जो था दोस्तों वो था महाराणा कुंभा पर अटैक करना, आक्रमण करना, दोनों मिलकर आक्रमण करना। तो ये संधि थी दोस्तों चंपानेर की संधि, जो गुजरात और मालवा के शासक के मध्य होती है, जिसे महाराणा कुंभा के द्वारा इस संधि को कुंभा द्वारा विफल कर दिया गया, कुंभा के द्वारा विफल कर दिया गया। दोस्तों कुंभा के द्वारा विफल कर दिया गया, उससे तात्पर्य है कि महाराणा कुंभा ने इन शासकों को पराजित कर दिया और इनकी जो संधि थी वो विफल हो गई, कामयाब नहीं हो पाई। ये महाराणा कुंभा को विजय नहीं हो पाई, महाराणा कुंभा ने इनकी संधि को विफल कर दिया। तो चौदह सौ छप्पन की थी, जिसका नाम आता है दोस्तों चंपानेर की संधि। क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है दोस्तों, 2016 के सेकंड ग्रेड का ये क्वेश्चन है दोस्तों, चंपानेर की संधि किसके विरुद्ध की गई थी। तो आगे मैं बात कर लेता हूं दोस्तों, ये तो चंपानेर की संधि हो गई। आगे यदि हम बात कर लेते हैं दोस्तों, तो दोस्तों चौदह सौ अड़सठ महाराणा जो कुंभा का कार्यकाल आता है चौदह सौ अड़सठ तक आता है। तो दोस्तों महाराणा कुंभा का चौदह सौ अड़सठ तक उनका जो स्वास्थ्य है वो गिरने लग जाता है। तो महाराणा कुंभा के एक पुत्र आते हैं दोस्तों, महाराणा कुंभा के पुत्र थे एक पुत्र का नाम आता है दोस्तों उदा या उदयकरण। इस उदा का नाम आता है दोस्तों उदयकरण। और दूसरे का नाम आता है दोस्तों, दूसरे पुत्र का नाम आता है दोस्तों रायमल। क्या नाम आता है दोस्तों? रायमल। कुंभा दोस्तों, कुंभा के दो पुत्र थे, एक उदा आता है, दूसरा आता है रायमल दोस्तों। तो इस उदा ने दोस्तों चौदह सौ अड़सठ के अंदर, कब दोस्तों? चौदह सौ अड़सठ में अपने पिता महाराणा कुंभा की हत्या कर दी। किसने? उदा ने दोस्तों अपने पिता कुंभा की हत्या कर दी चौदह सौ अड़सठ के अंदर दोस्तों। अतः उदा को, उदा को दोस्तों क्या कहा जाता है? मेवाड़ का पितृहंता। दोस्तों पिता की हत्या की है तो पितृहंता कहा जाएगा और इसे कहा जाता है मेवाड़ का। दोस्तों जल्दी से कमेंट करके बताइए कि चौहानों का पितृहंता या अजमेर के चौहानों का पितृहंता किसे कहा जाता है। मैंने अजमेर के जब चौहान पढ़ाए थे आपको तो मैंने बताया था दोस्तों, जल्दी से जल्दी कमेंट करिए और बताइए कि चौहानों का पितृहंता किसे कहा जाता है। ये तो थे दोस्तों मेवाड़ का पितृहंता कौन? उदा या उदयकरण। जल्दी से बताइए दोस्तों कि चौहान या मेवाड़, अजमेर के चौहानों का पितृहंता किसे कहा जाता है। दोस्तों जब हम अजमेर के चौहान पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था कि जो अर्णोराज के पुत्र आते हैं जगदेव, जिसने अपने पिता अर्णोराज की हत्या कर दी थी और अजमेर का, अजमेर के चौहानों का पितृहंता कहलाता है कौन? जगदेव। और ये मेवाड़ का था दोस्तों उदयकरण या उदा। दोस्तों पिता की हत्या कर दी, दूसरा पुत्र आता है रायमल। दोस्तों जब आवल बावल की संधि होती है महाराणा कुंभा और राव जोधा के बीच आवल बावल की संधि होती है, तो इसी जोधा की एक पुत्री होती है दोस्तों जिसका नाम आता है श्रृंगार देवी। क्या नाम आता है दोस्तों? श्रृंगार देवी। इसी श्रृंगार देवी से रायमल का विवाह हो जाता है दोस्तों। तो ये तो आगे बात कर लेंगे दोस्तों। दोस्तों अब उदा की, उदा ने पिता की हत्या कर दी चौदह सौ अड़सठ में और शासक बन गया मेवाड़ का महाराणा उदा। चौदह सौ अड़सठ से चौदह सौ तिहत्तर तक शासन करते हैं दोस्तों उदा। और जब ये रायमल को इस बात का पता चलता है दोस्तों, तो रायमल उस समय दोस्तों अपने मामा के गया हुआ था दोस्तों, वहां से ये आता है। और जो मेवाड़ के अन्य शासक भी थे वो भी नहीं चाहते थे दोस्तों कि उदा मेवाड़ पर शासन करे, एक पितृहंता व्यक्ति मेवाड़ का शासक बने। तो मेवाड़ के सामंत और शासकों तथा साथ ही रायमल के प्रयासों से दोस्तों चौदह सौ तिहत्तर के अंदर चौदह सौ तिहत्तर के अंदर दोस्तों इस उदा को यहाँ से भगा दिया। उदा को चौदह सौ तिहत्तर के अंदर दोस्तों भगा दिया किसने? महाराणा रायमल ने, जो महाराणा कुंभा के छोटे पुत्र थे। इसने उदा को भगा दिया दोस्तों और उदा यहाँ से भाग जाता है चौदह सौ तिहत्तर में मालवा की तरफ। कहाँ दोस्तों? मालवा की तरफ, मालवा या मांडू की तरफ भाग गया दोस्तों। कौन? उदा। और कहा जाता है दोस्तों, किंवदंती इनके बारे में बताया जाता है दोस्तों कि मालवा में जब ये भाग गए थे तो बिजली गिरने से, बिजली गिरने से इनकी मृत्यु हो गई। बिजली गिरने से मृत्यु हो गई किसकी? उदा या उदयकरण की। और चौदह सौ तिहत्तर के अंदर शासक बनता है कौन दोस्तों? चौदह सौ तिहत्तर में शासक बनता है महाराणा रायमल। महाराणा रायमल, राणा रायमल शासक बनते हैं दोस्तों चौदह सौ तिहत्तर के अंदर मेवाड़ के शासक बनते हैं दोस्तों। कौन? रायमल। तो दोस्तों रायमल की अब हम बातें कर लेते हैं। पत्नी का नाम था दोस्तों श्रृंगार देवी। क्या नाम आता है दोस्तों पत्नी का नाम? पत्नी का नाम आता है दोस्तों श्रृंगार देवी। बहुत ही आसान है दोस्तों, श्रृंगार देवी इनकी पत्नी का नाम आता है। किसकी पत्नी का दोस्तों? महाराणा रायमल की पत्नी का नाम दोस्तों। क्या नाम आता है दोस्तों? नाम आता है श्रृंगार देवी। दोस्तों ये जो श्रृंगार देवी है ये कौन थी? मैंने आपको बताया था कि जब आवल बावल की जब संधि होती है चौदह सौ तिरपन के अंदर, आवल बावल की जब ये संधि होती है दोस्तों, तो महाराणा जो सॉरी जो राव जोधा थे मारवाड़ के शासक, इस जोधा की पुत्री का नाम आता है दोस्तों श्रृंगार देवी। और ये जो विवाह होता है सशर्त विवाह होता है और मारवाड़ सौंप दिया जाता है राव जोधा को, और उसकी पुत्री श्रृंगार देवी का विवाह कुंभा के पुत-, छोटे पुत्र महाराणा रायमल से किया जाता है। तो ये श्रृंगार देवी है दोस्तों जोधपुर के, जोधपुर के शासक राव जोधा की पुत्री है दोस्तों। अब देखिए श्रृंगार देवी की हम बारे में बात कर रहे हैं दोस्तों, तो इस श्रृंगार देवी ने एक तालाब में बनवाया था दोस्तों, जिस तालाब का नाम आता है घोसुंडी तालाब। क्या नाम आता है दोस्तों? घोसुंडी तालाब। घोसुंडी तालाब का निर्माण करवाया था किसने दोस्तों? श्रृंगार देवी ने। दोस्तों इसी घोसुंडी तालाब के किनारे एक अभिलेख भी प्राप्त हुआ जिसका नाम क्या आता है? घोसुंडी अभिलेख। लेकिन उसका निर्माण श्रृंगार देवी ने नहीं करवाया था। तो इस तालाब के किनारे मिलता है दोस्तों कौन सा? घोसुंडी अभिलेख दोस्तों, जो कि घोसुंडी अभिलेख। दोस्तों ये जो घोसुंडी अभिलेख है ये बहुत ही प्राचीन बताया जाता है, जिससे दो शताब्दी दोस्तों दो शताब्दी ईसा पूर्व के, यह दो शताब्दी दो बीसी ईसा पूर्व के भागवत या वैष्णव धर्म का बारे में जानकारी मिलती है। किससे मिलती है दोस्तों? इस घोसुंडी अभिलेख से भागवत या वैष्णव धर्म के बारे में जानकारी मिलती है दोस्तों। किससे मिलती है दोस्तों? घोसुंडी अभिलेख से दोस्तों। कि निर्माण श्रृंगार देव ने निर्माण करवाया था घोसुंडी तालाब का, और इसी घोसुंडी तालाब के किनारे घोसुंडी अभिलेख मिलता है जो कि बहुत ही प्राचीन था दोस्तों, जिसका श्रृंगार देवी से कोई भी लेना देना नहीं था। इस घोसुंडी अभिलेख में दोस्तों दो बीसी यानी दो ईसा पूर्व से दोस्तों भागवत कथा सॉरी भागवत या फिर वैष्णव धर्म के बारे में जानकारी मिलती है दोस्तों। ये तो श्रृंगार देवी का हो गया दोस्तों। हम बात कर रहे थे महाराणा रायमल की, चौदह सौ तिहत्तर के अंदर शासक बनते हैं दोस्तों, और ये शासन करते हैं पंद्रह सौ नौ तक। कब तक शासन करते हैं दोस्तों? पंद्रह सौ नौ तक ये शासन करते हैं। इन्होंने चित्तौड़ के अंदर दोस्तों, चित्तौड़ के अंदर एक मंदिर बनवाया था जिसका नाम आता है दोस्तों अद्भुत शिव मंदिर। क्या नाम आता है दोस्तों? अद्भुत शिव मंदिर। अद्भुत शिव मंदिर आता है दोस्तों। ये निर्माण करवाया था किसने? महाराणा रायमल ने दोस्तों। अद्भुत शिव मंदिर आता है दोस्तों, ये निर्माण महाराणा रायमल ने करवाया था। इसके अलावा और भी यदि मैं बात करूं महाराणा रायमल के बारे में दोस्तों, तो महाराणा रायमल ने दोस्तों <coughs> इनके इनके समय में विद्वान जो प्रमुख विद्वान थे दोस्तों, उनकी हम बात कर लेते हैं। इनके काल या इनके दरबार के अंदर दो प्रमुख विद्वान होते हैं। एक का नाम आता है दोस्तों महेश भट्ट। क्या नाम आता है दोस्तों? महेश भट्ट। दोस्तों जो ये महेश भट्ट हैं ये आलिया भट्ट के पिता नहीं थे, ये याद रखना है हमें। ये महेश भट्ट उस समय जो पंद्रहवीं सदी थी उस समय के आते हैं महेश भट्ट, जो कि अत्रि के पुत्र थे महेश। ये वही महेश भट्ट हैं दोस्तों, आलिया भट्ट के पिताजी नहीं है। एक व्यक्ति और आता है दोस्तों इन्हीं के काल के अंदर जिसका नाम आता है दोस्तों <coughs> गोपाल भट्ट। क्या नाम आता है दोस्तों? गोपाल भट्ट। दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ वीडियो आपको अच्छा लग रहा है। यदि वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए दोस्तों।
रायमल के दो विद्वान थे दोस्तों, महेश भट्ट, गोपाल भट्ट। रायमल ने चित्तौड़ के अंदर निर्माण करवाया था अद्भुत शिव मंदिर का दोस्तों। इनकी पत्नी का नाम श्रृंगार देवी थे, जो कि मारवाड़ के शासक राव जोधा की पुत्री थी दोस्तों। आगे यदि मैं रायमल के बारे में दोस्तों बात करूं तो मालवा की सुल्तान जो गयास, गयास शाह है, जिन्होंने चित्तौड़ पर दो तीन बार आक्रमण किया था। मालवा की सुल्तान थे दोस्तों गयास शाह, गयास शाह है, इसने चित्तौड़ पर आक्रमण किए थे दो से तीन बार दोस्तों चित्तौड़ पर, लेकिन ये हर बार असफल रहे। दो से तीन बार दोस्तों चित्तौड़ पर आक्रमण किया, लेकिन गयास शाह क्या रहे दोस्तों, असफल। गयास शाह हर बार असफल रहे दोस्तों। महाराणा रायमल के समय में गयास शाह ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था, लेकिन हर बार ये असफल रहे दोस्तों। तो ये महाराणा रायमल के बारे में बात आ जाती है दोस्तों। रायमल के दोस्तों पुत्रों की यदि मैं बात करूं तो महाराणा रायमल के दोस्तों तीन पुत्र थे। रायमल के दोस्तों तीन पुत्र आते हैं। हम बात कर लेते हैं तीनों का नाम की बात कर लेते हैं। एक का नाम आता है दोस्तों पृथ्वीराज, राणा पृथ्वीराज। दूसरे का नाम आता है दोस्तों संग्राम सिंह। क्या नाम आता है दोस्तों? संग्राम सिंह। संग्राम सिंह दूसरे का नाम आता है। तीसरे का जो यदि मैं बात करूं दोस्तों, तीसरे का नाम आता है जयमल। क्या नाम आता है दोस्तों? जयमल। महाराणा रायमल के दोस्तों तीन पुत्र थे, पृथ्वीराज, संग्राम सिंह और जयमल। पृथ्वीराज क्या है दोस्तों, पृथ्वीराज सिसोदिया लगाते थे ये, क्योंकि सिसोदा ग्राम से थे दोस्तों, जो राणा शाखा आती है सिसोदा ग्राम से थे, इस कारण ये सिसोदिया लगाते हैं, वहाँ के जागीरदार थे। तो दोस्तों जो पृथ्वीराज सिसोदिया है ये वही पृथ्वीराज है जिसे हम उड़ना राजकुमार भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? उड़ना राजकुमार। क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही अच्छे एथलेटिक्स से अच्छी दौड़ करते थे, इस कारण इसे उड़ना राजकुमार भी बोला जाता है। किसे? पृथ्वीराज सिसोदिया को। दूसरे आते हैं संग्राम सिंह, जिसे आगे चल के हम सांगा का नाम देंगे दोस्तों, महाराणा सांगा। तीसरे आते हैं दोस्तों जयमल। इस प्रकार से दोस्तों रायमल के तीन पुत्र थे। अब देखिए रायमल की तबीयत खराब होने लगी थी, लेकिन वो अपना उत्तराधिकारी नियुक्त नहीं कर पा रहे थे दोस्तों।
अब तीनों की इच्छा होती है दोस्तों मेवाड़ का उत्तराधिकारी बनने की, पृथ्वीराज सिसोदिया, संग्राम सिंह और जयमल की। इसमें से संग्राम सिंह जो सांगा थे सबसे छोटे पुत्र थे, सबसे बड़े थे दोस्तों पृथ्वीराज सिसोदिया और सॉरी सबसे बड़े थे दोस्तों जयमल, पृथ्वीराज सिसोदिया, उसके बाद संग्राम सिंह दोस्तों। इस प्रकार से तीन पुत्र थे। अब महाराणा रायमल डिसाइड नहीं कर पा रहे थे कि किसे मेवाड़ का उत्तराधिकारी नियुक्त किया जाए। तो दोस्तों जब ये 1509 के अंदर महाराणा रायमल की मृत्यु हो जाती है तो ये तीनों एक पंडित के पास जाते हैं कि किसे नियुक्त किया जाए मेवाड़ का राजकुमार या मेवाड़ की राजगद्दी किस राजकुमार को सौंपी जाए। तो दोस्तों ये तीनों जब एक पंडित के पास जाते हैं, पंडित से पूछते हैं कि पंडित जी बताइए हम में से किस व्यक्ति को राजयोग प्राप्त है। तो पंडित जी बोलते हैं कि बेटा तुम्हारी जन्म कुंडली से तो महाराणा संग्राम सिंह या सांगा को ही राजयोग लगता है, तुम दोनों को रा-, राजयोग नहीं लगता है। तो जब ये वहाँ से वापस लौट जाते हैं और दोस्तों एक व्य-, एक महिला आती है दोस्तों, एक महिला आती है जिसका नाम आता है दोस्तों चारणी महिला। क्या नाम आता है दोस्तों? चारणी महिला। दोस्तों बताया जाता है कि जो चारणी महिला थी ये एक अच्छी ज्योतिषी थी। कहा जाता था कि इनकी भविष्यवाणी या इनकी जो ज्योतिषी है कभी भी गलत नहीं हुई। तो ये वहां से पंडित से आकर दोस्तों चारणी महिला के पास आ जाते हैं। कौन? पृथ्वीराज सिसोदिया, संग्राम सिंह और जयमल। तीनों आकर जब इस चारणी महिला से भी पूछते हैं कि मेवाड़ का अगला जो शासक है वो अब कौन होगा, तो चारणी महिला के द्वारा भी बताया जाता है कि मेवाड़ का जो राजयोग है या मेवाड़ का जो शासक है वो होगा संग्राम सिंह या राणा सांगा। जब इनके द्वारा भी सांगा को ही बताया जाता है दोस्तों, तो जो बड़े पुत्र थे रायमल और पृथ्वीराज सिसोदिया थे, तो वे देखते हैं कि ये जब शासक बनेगा तो इन्होंने प्रयास किया महाराणा सांगा को मारने का। दोस्तों इनके पीछे दोस्तों भागते हैं महाराणा सांगा के जयमल और पृथ्वीराज सिसोदिया, और भागते हुए दोस्तों इनके एक आंख पे लग जाती है दोस्तों। जब भाला फेंक के देते हैं कौन दोस्तों? जयमल, तो इनकी आंख पर लग जाती है दोस्तों। किसकी आंख पर दोस्तों? संग्राम सिंह की आंख पर दोस्तों। आक्रमण कर देते हैं, मारने का प्रयास करते हैं पृथ्वीराज सिसोदिया, भाला फेंकते हैं तो संग्राम सिंह की एक आंख दोस्तों चली जाती है इस, इसी के अंदर, और ये भागते हुए संग्राम सिंह कहाँ आ जाते हैं दोस्तों? अजमेर में। ये अजमेर के अंदर आ गए दोस्तों। शासक बन गया जयमल। जयमल दोस्तों सोलंकियों से लड़ता हुआ मारा गया। किनसे लड़ता हुआ? सोलंकियों से दोस्तों। जयमल सोलंकियों से लड़ता हुआ मारा गया और पृथ्वीराज सिसोदिया ने गलती से दोस्तों जहर पी लिया।
ये इन्हें जहर दे दिया गया दोस्तों, क्योंकि जो नियति थी वो तो फिक्स थी, इनके ज्योतिषी के द्वारा आकाशवाणी कर दी गई थी कि संग्राम सिंह ही मेवाड़ का शासक बनेगा। तो पृथ्वीराज सिसोदिया ने दोस्तों जहर पी लिया या गलत, गलती से जहर पी लिया तो बताया जाता है। और जो जयमल है दोस्तों ये सोलंकियों से लड़ता हुआ मारा जाता है। जयमल किन से लड़ता हुआ मारा जाता है दोस्तों? सोलंकियों से। संग्राम सिंह दोस्तों उस समय भाग के अजमेर में आ गए थे और अजमेर के एक व्यक्ति आते हैं दोस्तों, जल्दी से कमेंट करके बताइए व्यक्ति कौन है दोस्तों। अजमेर के व्यक्ति थे दोस्तों कमरचंद पंवार। इस कमरचंद पंवार की शरण में आ जाते हैं कौन? संग्राम सिंह। संग्राम सिंह अजमेर के कमरचंद कम, कमरचंद पंवार की शरण में आ जाते हैं दोस्तों। और इसी कमर कमरचंद पंवार की देखरेख के अंदर ये यहाँ पर रहते हैं दोस्तों। कहाँ? अजमेर के अंदर दोस्तों। अब आगे बात कर लो दोस्तों इसी महाराणा संग्राम के बारे में। तो दोस्तों जब ये अजमेर में आए थे तो सबसे पहले ये एक सेवंत्री के पास गए थे दोस्तों। किसके पास दोस्तों? सेवंत्री। सेवंत्री का नाम क्या आता है दोस्तों? सेवंत्री का नाम आता है दोस्तों राठौड़ बीदा। राठौड़ बीदा। सबसे पहले दोस्तों, सबसे पहले संग्राम सिंह जब अजमेर में आते हैं तो सेवंत्री राठौड़ा, राठौड़ बीदा के पास आते हैं। उसके बाद में दोस्तों ये यहाँ से कहाँ चले जाते हैं? यहाँ से चले जाते हैं दोस्तों कमर, करमचंद पंवार कर। गलत लिखा गया है दोस्तों, करमचंद को कमरचंद लिख दिया अपन ने, ऐसे लिख देते हैं करमचंद पंवार। करमचंद पंवार इस सेवंत्री राठौड़ बीदा के बाद से ये चले जाते हैं करमचंद पंवार। और इसी करमचंद पंवार के पास जब रहते हैं दोस्तों किंवदंती प्राप्त होती है कि एक पेड़ की छाया के नीचे सो रहे थे। कौन? महाराणा संग्राम सिंह। पेड़ की छाया के नीचे सो रहे थे। उस समय दोस्तों जो शेषनाग है, सांप है, इनके सिर पर बैठा हुआ था, इनको छाया दे रहा था। किसे? महाराणा संग्राम सिंह को। और कुछ एक दो जो सैनिक थे जिन्होंने देख लिया और आके करमचंद पंवार को बताते हैं कि उनके सिर पर एक सांप उन्हें छाया दे रहा है, शेषनाग छाया उपलब्ध करा रहे हैं उनको सिर को। जब करमचंद पंवार ये देखते हैं दोस्तों तो उनसे पूछते हैं कि आप कोई सामान्य व्यक्ति नज़र नहीं आते, कोई सामान्य व्यक्ति लगते नहीं हो। दोस्तों एक किंवदंती है, कहानी है, सुना जाता है, बताया जाता है कि ये करमचंद पंवार ने फिर उनसे कहा कि आप सामान्य व्यक्ति नहीं, तो संग्राम सिंह ने अपने बारे में बताया। उसके बाद इस करमचंद के द्वारा ही दोस्तों इसे वापस मेवाड़ भेज दिया जाता है, क्योंकि उस समय रायमल दोस्तों जयमल भी मृत्यु को प्राप्त हो जाता है सोलंकियों से लड़ता हुआ, पृथ्वीराज सिसोदिया जिसे उड़ना राजकुमार बोलते हैं, जहर खा के मर जाते हैं, गलती से जहर खा लिया था। तो मेवाड़ की राजगद्दी के लिए अब संग्राम सिंह ही बचते हैं और अगले शासक बनते हैं दोस्तों संग्राम सिंह, जिसे महाराणा सांगा भी बोला जाता है दोस्तों।
एक बार वापस देख लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, चौदह सौ अड़सठ के अंदर जब कुंभा का स्वास्थ्य गिरने लगता है तो उसी के पुत्र, बड़े पुत्र उदा या उदयकरण ने कुंभा की हत्या कर दी थी चौदह सौ अड़सठ में, और मेवाड़ का पितृहंता कहा जाता है महाराणा कुंभ उदा उदा को। दोस्तों चौदह सौ अड़सठ से चौदह सौ तिहत्तर तक शासन करते हैं मेवाड़ पर कौन? उदा। दोस्तों मेवाड़ के शासक और सामंतों को भी यह उचित नहीं लग रहा था कि मेवाड़ के शासक जो पितृहंता है वो शासन करें। तो मेवाड़ के सामंत और रायमल के साथ मिलकर दोस्तों चौदह सौ तिहत्तर में इस उदा को मेवाड़ से भगा दिया जाता है और बताया जाता है कि जो उदा है मालवा की तरफ भाग जाता है और रास्ते के अंदर ही बिजली गिरने से इस उदा की मृत्यु हो जाती है। और चौदह सौ अठहत्तर में, सॉरी, चौदह सौ तिहत्तर में शासन बनते हैं दोस्तों महाराणा रायमल। ये पंद्रह सौ नौ तक शासन करते हैं दोस्तों। पत्नी का नाम आता है श्रृंगार देवी, जिस जिन्होंने निर्माण करवाया था घोसंडी तालाब का। घोसुंडी तालाब का निर्माण करवाया था दोस्तों। इसी घोसुंडी तालाब के किनारे घोसुंडी अभिलेख भी प्राप्त हुआ है, जो दो भी ईसा पूर्व का अभिलेख है दोस्तों, जिसमें भागवत वैष्णव धर्म के बारे में जानकारी मिलती है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों महाराणा रायमल ने चित्तौड़ के अंदर अद्भुत शिव मंदिर का निर्माण भी करवाया था दोस्तों। इनके जो विद्वान थे, एक विद्वान आता है दोस्तों महेश भट्ट और दूसरे का नाम आता है गोपाल भट्ट। साथ ही साथ मालवा के शासक दोस्तों एक जिसका नाम आता है गयास, गयास शाह, जिसने चित्तौड़ पर दो से तीन बार आक्रमण करने का प्रयास किया, लेकिन हर बार क्या रहे, असफल रहे। महाराणा रायमल के द्वारा उन्हें हरा दिया जाता था। दोस्तों रायमल के देखो जब पंद्रह सौ नौ के अंदर इनकी मृत्यु हो जाती है, लेकिन इससे पहले ये मेवाड़ के किसी भी अपने पुत्रों को, तीन पुत्र थे इनके, नाम आते हैं पृथ्वीराज सिसोदिया, संग्राम सिंह और जयमल। इनमें से किसी को भी मेवाड़ की गद्दी के लिए उत्तराधिकारी नियुक्त नहीं कर पाए थे। तो तीनों के बीच दोस्तों आपसी लड़ाई होती है। एक पंडित से मिलते हैं, जहाँ पंडित ने राजयोग बताया राणा सांगा को। उसके बाद एक चारणी जो महिला है ज्योतिषी थी, उन्होंने भी आकाशवाणी कर दी थी कि अगला जो शासक है मेवाड़ का सांगा ही होगा। इस बात का पता इन दोनों को चलता है। तो पृथ्वीराज सिसोदिया ने दोस्तों आक्रमण किया संग्राम सिंह पर, और संग्राम सिंह की एक आंख चली गई, भाले से आक्रमण किया था, एक आंख चली गई संग्राम सिंह की। संग्राम सिंह भाग जाते हैं अजमेर में। अजमेर के सेवंत्री आते हैं जिसका नाम क्या आता है दोस्तों, राठौड़ बीदा। इसके पास चले जाते हैं। यहाँ से इन्होंने बाद में करमचंद पंवार के पास चले गए थे दोस्तों। और दोस्तों जो जयमल है सोलंकियों से लड़ता हुआ मारा जाता है। बताया जाता है पृथ्वीराज सिसोदिया ने गलती से जहर खा लिया था, तो उनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों अजमेर में करमचंद पंवार के पास जब ये जाते हैं तो इनको करमचंद पंवार ने शरण दी थी और उसके बाद वापस ये मेवाड़ में आ जाते हैं जब दोनों की मृत्यु हो जाती है। और मेवाड़ के अगले शासक कौन बनते हैं, महाराणा सांगा दोस्तों। इस प्रकार से दोस्तों मेवाड़ के शासन बनते हैं महाराणा सांगा।
दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, साथ ही साथ दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। दोस्तों हमने एक एक ऐप लॉन्च किया है, बाई स्टडी ऐप है, जो प्ले स्टोर पर जाकर आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ भी हमारी वीडियो दी गई है दोस्तों, जहाँ हिंदी के सर, साथ ही साथ Rajasthan police, Delhi police, REET level first और सेकंड के कोर्स भी उपलब्ध हैं। वहाँ जाकर आप दोस्तों कोर्स भी खरीद सकते हैं, जहाँ अच्छे अच्छे सरों के द्वारा दोस्तों बहुत ही गुणवत्ता के रूप फैकल्टी दी गई है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। कुंभा को हमने पढ़ लिया है दोस्तों, कल हम नई वीडियो के अंदर बात करेंगे मेवाड़ के महाराणा सांगा की। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।